Chu Chu Chidiya ki kahani. चिंकी चिड़िया अपने पति कालू कौवे के साथ रहा करती थी। चिंकी चिड़िया गर्भवती थी और वो बहुत ही ज्यादा खुश थी क्योंकि बहुत जल्द वो अपने जैसे प्यारे से बच्चे को जन्म देने वाली थी। ऐसे ही एक दिन कालू कौवा कहीं जा रहा होता है और तभी चिंकी चिड़िया कालू कौवे से कहती है, कालू जी इस समय आप कहाँ जा रहे हैं और आज तो आपकी छुट्टी है ना? हाँ चिंकी, आज मेरी छुट्टी है, पर फैक्ट्री के मालिक ने आज गाड़ी लोड करवाई है, बस इसीलिए ना चाहते हुए मुझे भी फैक्ट्री जाना पड़ रहा है। पर तुम फिक्र मत करो, मुझे आज की भी दिहाड़ी मिलेगी। अगर ऐसा है तो जी बहुत अच्छी बात है, आपकी जितनी कमाई होगी हमारे बच्चे के लिए तो उतना ही अच्छा होगा। इसलिए अब आप आराम से जाना और रात को आते हुए मेरे लिए इमली ले आना, मेरा बहुत मन कर रहा है। इस तरह से कालू कौवा फैक्ट्री के लिए चला जाता है और चिंकी चिड़िया घर में बैठकर कालू के आने का इंतजार करती है। पर ये क्या, रात से सुबह हो जाती है और अब तक कालू कौवा घर नहीं आता। अब चिंकी चिड़िया को अपने कालू कौवे की चिंता सताने लगती है। कालू जी कल दोपहर को ही तो फैक्ट्री गए थे और अब अब तक आए नहीं, कहाँ जा सकते हैं? कहीं ऐसा तो नहीं कि उन्हें कुछ, नहीं नहीं कुछ नहीं होगा मेरे कालू को। मैं ऐसी बातें अपने दिमाग में भी कैसे ला सकती हूँ? मुझे बेतुकी बातें ना सोचकर कालू को ढूंढने के लिए ढूंढने के लिए जाना चाहिए। क्या पता कालू जी किसी मुसीबत में हो। अब चिंकी चिड़िया अपने कालू को ढूंढने के लिए घर से निकलती है और कालू कौवे को ढूंढने लगती है। कालू कौवे को ढूंढते ढूंढते चिंकी चिड़िया को दो दिन हो जाते हैं, पर अब तक चिंकी चिड़िया को कालू कौवा नहीं मिलता। कालू जी आप कहाँ चले गए? देखिए आपकी चिंकी आपको कितना याद कर रही है। बहुत जल्द इस दुनिया में हमारा बच्चा आने वाला है। अगर आप नहीं रहेंगे तो हमारे बच्चे की परवरिश कैसे होगी? ये सोच सोच कर चिंकी चिड़िया की चिंता बढ़ती जाती है और अचानक से उसे दर्द होता है। कुछ देर बाद चिंकी चिड़िया एक बहुत ही प्यारी चिड़िया को जन्म देती है। पर ये क्या, चिंकी चिड़िया ने जिस चिड़िया को जन्म दिया था वो कोई साधारण पक्षी नहीं बल्कि आधी नागिन थी। अरे ये क्या, मेरी बेटी नागिन है? हे भगवान, ये कैसा मजाक है मेरे साथ। पहले आपने मुझसे मेरे पति को दूर कर दिया, उसके बाद मुझे ऐसी आधी नागिन और आधी चिड़िया बच्चे के रूप में सौंप दी।
हे भगवान, आखिर मुझसे ऐसी कौन सी गलती हुई जिसकी सजा मुझे मिल रही है? इस तरह से चिंकी चिड़िया अपनी किस्मत को कोसने लगती है और फैसला लेती है कि अपनी इस नागिन बेटी को कहीं दूर जंगलों में छोड़ आएगी। मुझे माफ करना मेरी बच्ची, पर मैं तुझे अपने साथ नहीं रह सकती। अगर जंगल में किसी पक्षी को पता चला कि मैंने नागिन चिड़िया बेटी को जन्म दिया तो वो सब मुझे नोच नोच कर खा जाएंगे और मैं नहीं चाहती कि तू किसी का शिकार बने, इसीलिए तुझे अपनी माँ के बिना ही जीना होगा। अब चिंकी चिड़िया अपनी नागिन बेटी को दूर के जंगल में ले जाती है, जिस जंगल में कोई पक्षी नहीं रहता, और अपनी बेटी को उस जंगल में छोड़कर घर की ओर निकल जाती है। पर चिंकी चिड़िया भी एक माँ थी और एक माँ अपने बच्चे से दूर नहीं रह सकती थी। अब क्या था, अब चिंकी चिड़िया को अपनी बेटी की याद सताने लगती है। चिंकी, तू ये क्या करने जा रही है? ते, तेरी बेटी के अलावा तेरा इस दुनिया में और है ही कौन? और तू अपनी बेटी को खुद से ही दूर कर रही है। अगर मैंने अपनी बेटी को भी खुद से दूर कर लिया तो मैं किसके साथ रहूंगी, किसके सहारे जीऊंगी? मुझे जंगल में रह रहे पक्षियों के बारे में ना सोचकर अपनी बेटी के बारे में सोचना चाहिए। और अगर कालू जी वापस आ गए तो उन्हें क्या जवाब दूंगी? अब क्या था, अब चिंकी चिड़िया की ममता जाग जाती है और वो अपनी बेटी के पास जाती है, जिसके बाद चिंकी चिड़िया अपनी बेटी का नाम नगीना रखती है। समय बीतता जाता है, देखते ही देखते नगीना नौ साल की हो जाती है। माँ, देखो मैं नौ साल की हो गई हूँ, अब तो मैं बड़ी हो चुकी हूँ। क्या मैं जंगल अकेले घूम सकती हूँ? ठीक है बेटा, अगर तू जंगल में अकेले घूमना चाहती है तो घूम ले, पर याद रखना कोई तुझे देख ना पाए। अगर किसी भी पक्षी ने तुझे देख लिया तो वो सब तेरी जान के दुश्मन बन जाएंगे। पर ऐसा क्यों माँ? क्योंकि बेटा तू हम सबसे बहुत अलग है। अब जा, सबकी नजरों से बच के घूम के आ। पर माँ, मुझे ऐसा लगता है कि कोई मेरा अपना मुझे आवाज दे रहा है। मैं ना चाहते हुए भी उस आवाज की ओर खींची चली जाती हूँ। माँ, मुझे लगता है कि कोई मुसीबत में है और मुझे उसकी मदद के लिए जाना चाहिए। नहीं नगीना, तू कहीं नहीं जाएगी। तुझे लगता है कि कोई मुसीबत में है, पर मुसीबत में कोई और नहीं बल्कि तू है। इसीलिए अब तू कहीं नहीं जाएगी। तुझे जहाँ जाना होगा मैं तेरे साथ चलूंगी। इसीलिए अब मैं तुझे अकेले जंगल में घूमने के लिए नहीं जाने दूंगी। अब मैं भी तेरे साथ चलूंगी। चिंकी नगीना को कहीं नहीं जाने देती और इसीलिए नगीना घूमने के बहाने अपनी माँ के साथ जाती और उस आवाज का पीछा करती है। आवाज का पीछा करते हुए चिंकी चिड़िया नगीना के साथ एक छोटे से घोंसले में जाती है, जहां वो देखते हैं कि कालू कौवा बंधा हुआ है। कालू कौवे को देख चिंकी चिड़िया की आंखों से आंसू निकलने लगते हैं और वो जल्दी से कालू कौवे को खोलकर उससे कहती है, कालू जी आप यहाँ, आप इतने सालों से कहाँ थे?
आप जानते हैं मैंने आपको कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा। ये देखिए, ये हमारी बेटी नगीना है। मैं जानती हूँ अपनी बेटी को देखकर आपको हैरानी हो रही होगी कि आखिर हमारी बेटी आधी पक्षी और आधी नागिन कैसे है। नहीं चिंकी, मैं बिल्कुल भी हैरान नहीं हूँ अपनी बेटी को इस नागिन के रूप में देखकर, बल्कि मुझे तो पहले ही पता चल चुका था कि हमारी बेटी एक नागिन होगी। उस दिन जब मैं काम पर जा रहा था तब एक सपेरे ने मुझे अगवा कर लिया। उसी ने मुझे मेरी होने वाली बेटी के बारे में बताया। उसने मुझसे ये भी कहा कि वो मुझे तब तक आजाद नहीं करेगा जब तक मेरी बेटी मुझे यहाँ छुड़ाने नहीं आ जाती। और आज देखो, मेरी बेटी तुम्हें अपने साथ यहाँ ले आई मुझे छुड़ाने के लिए। पर अब हमें यहाँ से निकलना होगा इससे पहले कि वो सपेरा आ जाए। कालू कौवा अपने बीवी बच्चों के साथ वहां से भागने वाला होता है कि तभी वहां पर उल्लू सपेरा आ जाता है।
क्यों कालू यहाँ से भागने की कोशिश कर रहे थे? ओ, तो आखिर तू आज मुझे मिल गई नागिन, जिसका मुझे जन्मों से इंतजार था। अब अपनी नागमणि मुझे दे दे।
सपेरे, तुझे नागमणि नहीं मौत मिलेगी, ठीक वैसे ही मौत जैसी तूने मुझे दी थी। माँ, मुझे सब कुछ याद आ चुका है। मैं पहले एक इच्छाधारी नागिन थी और इस सपेरे ने मेरी जान ले ली थी नागमणि के लिए, इसलिए मेरा दोबारा जन्म हुआ ताकि मैं इस सपेरे को मौत दे सकूं।
पर तू मुझे नहीं मार सकती नागिन, क्योंकि उससे पहले मैं तुझे खत्म कर दूंगा और तुझसे अपनी नागमणि छीन लूंगा।
देखते हैं। इस तरह नगीना और सपेरे के बीच लड़ाई होने लगती है और नगीना उस सपेरे को खत्म कर देती है, जिसके बाद नगीना एक पूरी पक्षी बनकर अपने माता पिता के साथ चैन की जिंदगी जीने लगती है।
चूचू chidiya ki kahani.
चिंकी चिड़िया अपने पति कालू कौवे के साथ रहा करती थी। चिंकी चिड़िया गर्भ।